Redmi 13C India में लॉन्च होकर लगभग 60 डेज के आसपास हो चुका है। अभी भी बहुत सारे भाई लोग मुझे कमेंट कर रहा है कि लॉन्ग टाइम रिव्यू बनाओ और बताओ redmi 13c long time के लिए कैसा रहेगा, 2-3 साल अगर यूज करने के लिए खरीदा जाए क्या ये फोन वैल्यू फॉर मनी रहेगा। आज इस वीडियो में डिटेल में बात करूंगा, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। सबसे पहले प्राइस के बारे में जान लेते हैं। तीन वेरिएंट के साथ आता है, four GB one twenty eight GB variant eleven thousand rupees में मिलता है, six GB one twenty eight GB variant twelve thousand five hundred rupees में मिलता है और एक eight GB two fifty six GB variant जिसका प्राइस है फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज। देखिए eight GB two fifty six GB जो वेरिएंट है ना वो वैल्यू फॉर मनी नहीं है, ओवर प्राइस्ड है। लेकिन इस वीडियो में बात करेंगे four GB one twenty eight GB variant के बारे में, क्योंकि मेरे पास यही वेरिएंट है और मुझे लगता है यही सबसे वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन है। सबसे पहले डिजाइन के बारे में बात करते हैं। देखिए डिजाइन काफी अच्छा है और बजट में ज्यादातर लोग डिजाइन देखकर ही फोन खरीदता है। खूबसूरत डिजाइन है, जब धूप में लेकर ये फोन निकल रहे हो ना तो बैक पैनल चमकेगा, खूबसूरत है, बहुत सारे लोगों को पसंद आएगा। स्क्रैचेस या हाथों का निशान वगैरह आया ही नहीं। कैमरा मॉड्यूल भी बहुत सारे लोगों को पसंद आया है। फ्लैट एजेस के साथ आता है, कंफर्टेबल फोन है, लॉन्ग टाइम तक एक हाथों में काफी अच्छी तरीके से यूज कर पाओगे। इस फोन में three point five M M jack का ऑप्शन भी दिया है, लेकिन ना सिंगल माइक्रोफोन है, यहाँ पे मुझे थोड़ा सा खटकता है। नॉइस कैंसिलेशन माइक देता तो बढ़िया रहता। डेडिकेटेड सिम स्लॉट का ऑप्शन भी है और साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर है, काफी फास्ट भी है। मैं eight GB variant over priced बोल रहा था, इसलिए इस फोन में फुल एचडी प्लस डिस्प्ले नहीं दिया है। मतलब पंद्रह हजार के आसपास एक फोन खरीद रहे हो और वहां पे फुल एचडी प्लस डिस्प्ले नहीं है, हजम नहीं होता ना, तो उसके वजह से एट जीबी वेरिएंट में मना किया था। एचडी प्लस डिस्प्ले अच्छा होता है लेकिन फुल एचडी जैसा नहीं होता है। वीडियो का क्वालिटी आप लोगों को एवरेज ही मिलने वाला है। 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी दिया है, थोड़ा सा स्मूथ एक्सपीरियंस मिलेगा। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन भी दिया है। आउटडोर में लॉन्ग टाइम तक मैंने यूज किया था, ब्राइटनेस काफी अच्छा है, अगर आप कड़ी धूप में भी यूज कर रहे हो दिक्कत नहीं होगा, विजिबल रहता है अच्छी तरीके से इसका डिस्प्ले। मीडियाटेक डायमेंसिटी 6100 प्लस प्रोसेसर दिया गया है, 4 लाख के आसपास इसका अंतुतु स्कोर है। गीक बेंचमार्क 6 का भी स्कोर ठीक ठाक है और इस फोन में थ्रॉटल इशू भी नहीं है। बीजीएमआई इस फोन में स्मूथ एंड अल्ट्रा सेटिंग में खेल पाओगे और मैं काफी टाइम तक बीजीएमआई खेला हूं, अच्छा चलता है। हाँ, जब आप लोग कंटिन्यू लॉन्ग टाइम तक यूज कर रहे हो, काफी टाइम तक आप लोग बीजीएमआई खेले जा रहे हो, तब थोड़ा सा लैग जिटर वगैरह हो सकता है, फोन थोड़ा हीटा भी हो सकता है। लेकिन कभी कभार थोड़ा बहुत बीजीएमआई वगैरह खेलोगे ये फोन दम नहीं तोड़ेगा और आपको बेटर एक्सपीरियंस भी प्रोवाइड करेगा। इस फोन में ना दोस्तों MIUI मिलता है। देखिए MIUI अच्छा है, बहुत सारे Features भर भर के दिया गया है, बिना अनाउंसमेंट के आप लोग कॉल रिकॉर्डिंग वगैरह कर पाओगे, यहाँ पे कोई भी डाउट नहीं है। लेकिन MIUI में बहुत सारे प्री इंस्टॉल ऐप आता है, बहुत हेवी यूआई है, मतलब इतना एड वगैरह शो करता है, बहुत सारे नोटिफिकेशन भेजकर परेशान करता है, ये आपको झेलना पड़ेगा दोस्तों। नोटिफिकेशन वगैरह क्लोज करने के लिए ब्राउजर सेटिंग में जाके आपको डिसेबल वगैरह करना पड़ेगा, तब आपको छुटकारा मिलेगा, वरना इतना ज्यादा परेशान करेगा क्या ही बताऊं। Normal day to life uses में कोई भी डाउट नहीं है दोस्तों, काफी अच्छा है, एप्लीकेशन ओपनिंग वगैरह स्मूथ भी है और अच्छा एनिमेशन के साथ ओपन या क्लोज होता है बिना लैग के। हमारे पास फोर जीबी वेरिएंट है, इसका रैम मैनेजमेंट मैंने टेस्ट किया था, तगड़ा है दोस्तों, मतलब 60-70% एप्लीकेशन रैम में रह ही जाता है और इस प्राइस में रैम में रखना बहुत बड़ी बात ही होता है। 5000 एमएच का बैटरी देखने को मिलता है, पावरफुल बैटरी है, एक दिन आराम से निकाल के दे देगा। हेवी यूज करोगे वहां पे दिन में शायद दो बार चार्ज करना पड़ सकता है। और यहाँ पे ना बॉक्स में 18 वाट का चार्जर तो लिखा गया है, लेकिन 10 वाट का चार्जर दिया है। मैंने अनबॉक्सिंग वीडियो में भी बोला था चार्जिंग जो टाइम है वो बहुत टाइम लगने वाला है दोस्तों, बहुत ज्यादा टाइम लगने वाला है, तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करना ही पड़ेगा। बैक साइड में 50 मेगापिक्सल का डुअल रियर कैमरा सेटअप है, 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है, फुल एचडी 30 एफपीएस करके वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। देखिए पिक्चर क्वालिटी के बारे में बात करा जाए, पिक्चर क्वालिटी काफी अच्छा है, डिटेलिंग भी काफी अच्छा है दोस्तों। ह्यूमन सैंपल में फेस को ज्यादा ब्यूटी नहीं करता है, इवन बैकग्राउंड में जो पेड़ या जो स्काई का डिटेलिंग वगैरह है वो भी काफी अच्छा है। पोर्ट्रेट मोड में एज डिडक्शन वगैरह भी बहुत ही बढ़िया है दोस्तों। इवन बहुत सारे फ्लावर का सैंपल भी मैंने खींचा था, वहां पे जो काला टोन वगैरह है वहां पे नो डाउट कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं है। हाँ, Redmi स्लाइटली कलर को बूस्ट करता है जो बहुत सारे लोगों को पसंद भी आता है। सेल्फी कैमरा में फेस को स्लाइटली ब्यूटी करता है दोस्तों, ये आपको झेलना पड़ेगा और बहुत सारे लोगों को ब्यूटी मोड पसंद भी आता है, उन लोगों के लिए कोई भी दिक्कत नहीं है। इवन पोर्ट्रेट मोड में जो एज रिडक्शन वगैरह है वो भी बहुत बढ़िया है और सेल्फी कैमरा में बैकग्राउंड में जो ऑब्जेक्ट वगैरह रहता है उसका भी डिटेलिंग ही मुझे काफी अच्छा लगा। अगर आप लोग इस फोन में काफी टाइम तक बीजीएमआई खेल रहे हो ना, तो एक चीज आप लोग ध्यान में जरूर रखना, इस फोन में जायरो नहीं चलता है, तो बिना जायरो के ही आपको बीजीएमआई खेलना पड़ेगा। बीजीएमआई चलता तो अच्छा है लेकिन बिना जायरो के चलता है। अब चलो बात करते हैं क्या ये phone value for money phone है। देखिए बेस वेरिएंट के बारे में बात करा जाए, ग्यारह हजार में डिस्काउंट वगैरह लगाकर आपको टेन थाउजेंड रुपीज या टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज में भी ये फोन मिल जाएगा और इस प्राइस के आसपास मुझे ठीक ठाक ही लगा है। Redmi की तरफ से फाइव जी आपको फोन मिल रहा है और क्या चाहिए। थोड़ा बहुत कमियां हैं जो आपको एडजस्ट करना पड़ेगा, जैसे कि सिंगल माइक्रोफोन दिया गया है, थोड़ा सा यूआई में थोड़ा सा प्रॉब्लम है Redmi के हर एक फोन में ऐसा होता रहता है। टेन वाट का चार्जर दिया है, एचडी प्लस डिस्प्ले है, यही कुछ आपको प्रॉब्लम झेलना पड़ेगा। अगर ये सब कुछ आपके लिए मायने नहीं रखता है फोन खरीद सकते हो, फाइव जी फोन मिल जाएगा, काफी अच्छा फोन है। आप लोग क्या सोचते हो इस फोन के बारे में कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। वीडियो अगर अच्छा लगा हो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले एक फ्रेश वीडियो में।